तो आजका जार्खण में क्या चल रहा है? मया सम्नाल ये उजनाब तो ये जो मया है ये हमारी मया आदर्णिय बेपी देवी जी की सुर्गेया जगरनादाजी को विनौर विहारी मेर्को जी को टेकलाल जी को सबको मैं नमस करती हूँ ये जार्खण ये जार्खंड है भूमी संग्राम की ये जार्खंड है भूमी उन लोगों की जो अपना सर अपना सर कभी जुकाते नहीं है डोवार जे जार्खंड आज पारगो दिलईया में आयोजित इस कारिक्रम में सबसे पहले मैं हमारे यहां के आप सब के हम सभी के स्वर्गिय जगरनादार जी को विनोज विहरी मैंतु जी को टेकलाल जी को सबको मैं नमन करती हूँ और साथ ही साथ हमारी इस जारखन की वीर भूमी भगबार विर्सा मुंडा, सिद्धू कानों, पूलो जानों, पोटो हो, शेख विकारी अलग सबी हमारे वीर शहीदों को भी मैं प्रणाम करती हूँ और तिना आपो, सूर संकित को नहें से डरकाल, माजी बाबा, नायके गोडे, जुक बराने, माजी, चानदो बरावरी गो बाबा को, और दुर और बिटी, बोहित को, बेटा को, सनम कोगे, इसे को नडी अडी अडी गुर बनाओ जोहार सबीन के जोहार, काती के ये माई के, सबीन के गोड लागे हुआ, और आपन छोटों को, भाई बोहित को, आशिरवाद, और मैं ये बस बताने चाहती हूँ, जिस तरीके से, यहां हमारी भारी तादात में, माताए, बहने, बड़े बुजोग भाई, दादा, छोटे, बच्चे, मीडिया कर्मी, हमारे सुरक्षा कर्मी, मंच पर उपस्तित हमारी आदर ये जारकन की मंत्री बेवी देवी जी के साथ, मंच पर सभी गणमाने व्यक्तियों का, मैं स्वागत अभिनंदन करती हूँ, और मेरी तरह से सभी को, जोहार, नमस्कार, प्रणा, सलाम वालेकुम करती हूँ, जोहार, जोहार, और याद रखिएगा, गर्व से लीजिएगा ये जोहार, ये जोहार है जारकन्डियक की पहचान, ये जोहार है, हमारे मान सम्मान का, हमारा प्रती, और आज, जिस तरीके से हम अपने आपको जारकन्डिक होते हैं, वीर सहीदों का नाम गर्व से लेते हैं, हमारे अभी बाबक लोगों का नाम गर्व से लेते हैं, दिशप्रुरुशी बुसोरें जी का नाम गर्व से लेते हैं, मैं ये बताना चाहती हूँ, इनोंने, हमार जार्खट के जितने भी आमोलनकारी हैं, जिनों ने अपना परिबार, अपना अपनों का प्यार त्यार कर के, अपने जार्खट, अपनी माठी, अपने जंगल, जमी से प्यार किया है। उन्हों को मेरी करफ से जोहार है और वो छारकंटी जोहार इसलिए है क्योंकि उन्होंने हज एक शहीद ने अपना प्यार, अपना परिवार, अपना माता, पिता, भाई, देहन, पत्नी बच्चों को छोड़ करके जिस तरीके से त्याग और तपस्या की परिभाशा हम लोगो को सिखाई है, उनकी कहानी, उनकी गाता हमें ये कहती है कि ये जारकंट, ये जारकंट है भूमी, संग्राम की, ये जारकंट है भूमी, उन लोगों की, जो अपना सर, अपना सर कभी जुकाते नहीं है, चाहे जितनी भी विशम परिश्चितिया क्यों ना आ जाए, चाहे हम आपके जो सीने में आज बेप में बहती है वो हमारे पूर्वजों की दी हुई है आज ये धर्ती आज ये लेलाहा देखे ये सुंदर सुंदर पहाड आज जरने हम प्रकृती की जब शोवा की बात आती है तो जार्कण अवल नंबर पे आता है जार्कण में चाहा चाहिए अगर आप रास्तेक से अपना सफर तै कर रहे हो चाहे आप उपर हेलिकॉप्टर से तै कर रहे हो ये सुंदर सुना जार्कण किसका है ये सुंदर सुना जार्कण आपका है ये सुंदर साब जार्कण हमारा है और इसको सुंदर बनाने का काम इसको समरिद बनाने का काम अगर कोई कर रहा है जार्कण में तो हमारे आदनियर आपके प्यारे बेटा आपका प्यारा दादा हेमन सोरें कर रहा है मानते हैंगी नहीं इस बात को, मानते हैं, और यह याद रखेगा, जारकंड में, गरीब, कुर्बा, मजदूर, पिछडा, अल्पसंख्या, गादिवासी, कोई भी अगर है, इनको अगर आगे बढ़ाने का काम किया है, तो जारकंड मुक्ती मूर्चा के हमारे दिशंगुरुजी के मार्ग दर्शन पे, आपके प्यारे पेटा है मन्सोरें जी ने, इनको आगे बढ़ाने का काम है, जैसे बता रहे थे, आधर निया बेबी देवी जी, आजकल जारकंड में क्या चल रहा है, मैया चल रहा है, क्या चल रहा है, सुनाई देता है ला सबको, सब किसकी बाते करते हैं, किसकी मैया बाते करते हैं, भाया लोग बता देजे, किसकी बाते करते हैं, मैया संबाल योजना तो आजकर जारकट में क्या चल रहा है मैया संबाल योजना तो ये जो मैया है ये हमारी मैया आदर्निय बेबी देवी जी की अगुआई के साथ हम लोग अपनी यात्रा शुरू किये थे और मैं आपको बताना चाहूंगी 23 तारीक से हमने यात्रा की भी तीर प्रमंडल गने और हर एक जगा हम लोगों को हमारी आधी अबादी के साथ हमारे भाई दादा का बहुत सारा प्यार मिला और ये प्यार मिलना ये आशिरवाद लेना ये किसलिए है क्योंकि जारकट में ये पहली बार है आपको मैं बताना चाहूंगी जारकट ब हमारी आधी अबादी के बारे में अगर किसी ने सोचने का काम किया है तो आपके बेटा हेमन सोरेन ने किया है अगर ये संबान मिलाने का काम किया है तो आधर निये बेबी देवी जी ने किया है जो ठुशियां जो चेहरों में चमक और आखों में दमक दिखती है उसका पूछना चाहती हूं हमारे भाई दादा से कि माईया सम्मान योजना आपको कैसी लग रही है कैसी लग रही है और अभी मेडम ने आपको बताया ये सम्मान की राशी दिसंबर से भी बढ़ने वाली है ये आपकी राशी 2500 प्रतिमा हो जाएगी क्या जरूरत है मैं आपको बताना जाती क्या जरूरत है ये जरूरत इसलिए है जब आधी शक्ती हमारी आधी जब अबादी है तो हमारा हग भी आदा होना चाहिए और उसके लिए एग ये प्रयास है आपके पेटा आपके दादा की तरफ से की जरूरत की आधी अबादी को शशक्त बनाना है उन्हें लाइन में पीछे नहीं उन्हें आगे खड़े होना है अगर परिवार में अगर मान सम्मान समाज में हमारे चाहिए जिस भी छेत्र में हमारी महिलाई काम करती है चाहिए वो ब्रहणी के रूप में हो या कामकाजी के रूत में हो उन सबों को शारिरिक तौर पर, मांसिक तौर पर और आर्थिक तौर पर सब्बन इसलिए बनाना है क्योंकि ताकत आपके हाथ में है एक स्त्री एक महिला अपने घर परिवार का पालन पोशन किस तरीके से करती है आप सभी को पता है सबके उठने से पहले सबसे पहले उठती है पूरे अपने बच्चों का सासुसूर का पती का देखपाल करती है और दिन पर खटती है और घर आने के बाद बच्चों को सही समय पे खाना देना सासुसूर को सही समय पे दवाई देना पती चाब आपस आए तो उपको खाना देना फिर सबको खाना खिलाने के बाद खोट खाती है लेकिन अपने बारे में वो कुछ नहीं मांगती है आपसे मांगीती है सिर्फ थोड़ा ससने थोड़े से दो मीठे बोल और ये दो मीठे बोल करने का या मांगने का उसका हक बनता है वो दिन से सुबे से लेकर गाट तक खटती है और जाते हैं ये शरीर है तो शरीर खटता है उमर बढ़ती है और ये जो संबान राशी के तौर पे सहायता के राशी के तौर पे हमारी आदिया अबादी को जारकंडी सरकार में जो ये प्रोचसा राशी दी है ये इसलिए दी है ताकि आप अपने बारे में सुच सके